हेलो दोस्तों, तो आज की जो वीडियो है वो CTET की तैयारी के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है, क्योंकि आप सबको पता है कि Environmental Studies का जो एक बहुत बड़ा पोर्शन है वो NCERT की बुक से उठाया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग क्लास थर्ड की जो NCERT की बुक है EVS की, उस पूरी बुक को एक वीडियो में कवर करेंगे इसी वीडियो में, और वो भी चैप्टर वाइज। तो आप खुद समझ लो यार कितनी खतरनाक वीडियो होने वाली है। और यहाँ पर मैंने जितनी भी काम की चीज़ें थी, हर चैप्टर में जितनी काम की चीज़ें थी, एक एक लाइन दो दो लाइन, वो सब मैंने नोट कर ली है वर्ड टू वर्ड, मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया है, ठीक है। और उससे भी खतरनाक चीज़ ये, ये है कि NCERT की क्लास थर्ड की जो बुक है इसमें पूरी Pedagogy भरी पड़ी है, पूरी Pedagogy है, बाकी कुछ है ही नहीं इसमें। तो यार pedagogy based on NCERT book यार सोचो कितना मज़ेदार हो सकता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, थोड़ी पढ़ाई करते हैं, है ना। और मैं हूं अनुपम राज, टीचरीफाई यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। चलो हर चैप्टर वाइज पढ़ेंगे बिल्कुल मज़ेदार से। बस आप हेडफोन है तो हेडफोन लगा के बस स्टार्ट हो जाइए, आंखें स्क्रीन पर, कान मेरी आवाज़ पे, ठीक है। चलो चैप्टर वन देखते हैं, डाल डाल पर ताल ताल पर, ठीक है। पहली लाइन क्या है, बच्चे अपने आसपास के लोगों और चीज़ों को देखकर समझकर बहुत कुछ सीखते हैं, इसलिए उन्हें कक्षा के बाहर की दुनिया का अवलोकन करा जाए, कक्षा में बैठकर केवल पढ़ा ना जाए। ऐसा नहीं है कि आप बच्चे को कक्षा में पढ़ाइए, बुक खोल के बेटा सब पढ़ लो, नहीं, नहीं करना है भाई। कक्षा को बाहर ले जाइए, देखने दीजिए। अवलोकन मतलब बच्चा जब अपनी आंखों से देखता है तो उसी को बोलते हैं अवलोकन, ठीक है। आसपास की चीज़ों से घुलने मिलने दीजिए, चीज़ों को देखने दीजिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, जहाँ पर आपको सेंटेंस में, आपके ऑप्शन में ऐसा सेंटेंस दिख जाए, सही है, वो बिल्कुल सही है। सेकंड ऑप्शन, सेकंड, सेकंड लाइन देखते हैं, किताब में जानवर शब्द का जो उपयोग है वो हर तरह के, सभी तरह के जानवरों, कीड़े, पक्षी, स्तनधारी सभी के लिए एक ही वर्ड यूज किया गया है। क्या? जानवर। क्यों किया गया है, इसका एक कारण है। देखो छोटे बच्चे हैं तो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े और सांप छिपकली, इनका ज़्यादा बारीकी से वर्गीकरण नहीं कर पाते, उसको समझ नहीं पाते कि यार क्या है क्या नहीं है, ठीक है। यानी कि बच्चे किस स्तर पे हैं अभी, अभी बच्चे थर्ड क्लास की बुक है तो आप समझ लीजिए कि ये बच्चे जो होंगे सात से आठ साल के होंगे, ठीक है। सात से आठ साल के बच्चे किसमें आते हैं, अगर सात साल की बात करें तो ये पूरी तरह से बच्चे आ जाएंगे हमारे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, जीन पियाजे की पूर्व संक्रियात्मक जो अवस्था होती है उसमें आएंगे। यानी कि इस अवस्था में बच्चे वर्गीकरण नहीं कर पाते हैं, ध्यान दीजिएगा सेकेंड स्टेज में, है ना। आगे देखते हैं, जानवरों की विविधता देखकर उनके अलग-अलग समूह बनाने से ही वर्गीकरण की शुरुआत होती है। तो यहाँ पर क्या होता है, बच्चे की वर्गीकरण की शुरुआत कहाँ से हुई, क्योंकि हर सबसे पहले बच्चों का जो चीज़ें होती है वो देखता किसको है, जानवर को ही देखता है। तो उसको अलग करता है कि यार इसके कान हैं और छोटे कान हैं, बड़े कान हैं, चार पैर हैं, वो रेंग कर चलता है, ये सब चीज़ें, इसकी विविधता देखता है और वहाँ से वर्गीकरण की शुरुआत हो जाती है। और जब वर्गीकरण वो करने लगता है तो बच्चा किस स्टेज में आ जाता है, थर्ड स्टेज। कौन सी स्टेज होती है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जीन पियाजे की थर्ड अवस्था, ठीक है। तो ये भी यार जीन पियाजे भी कवर होगा यहाँ पे। चलो फोर्थ लाइन की बात करते हैं, बच्चों का उंगलियों और अंगूठे से रंग लगाकर चित्र बनाना सृजनात्मक गतिविधियों को बढ़ावा देता है, अतः शिक्षक को इस तरह के कार्यों को बढ़ावा देना चाहिए। अगर बच्चा कुछ कर रहा है यार, कुछ चीज़ें बना रहा है अपने हाथ से, कोई चित्र बना रहा है, कोई डिज़ाइन बना रहा है, कुछ भी बना यार, वो सब सृजनात्मक गतिविधि के अंदर ही आएगा, ठीक है। तो शिक्षक को क्या करना है, इसको बढ़ावा देना है और बच्चा को तारीफ करो बच्चे की, बेटा हाँ बहुत अच्छा आपने काम किया, ठीक, ऐसी बात करनी है आपको। फिफ्थ पॉइंट बात करते हैं, वस्तुओं को क्रम में लगाना बच्चों के अनुभव पर निर्भर करता है। अनुभव पर मतलब बच्चे जो चीज़ देखते हैं, जो चीज़ अनुभव करते हैं, वैसा ही आगे दिखाते हैं, वैसा ही आगे करते हैं। तो आप खुद सोच लीजिए कि चूहा और चिड़िया में जो चीज़ बच्चा वो छोटी या बड़ी देख लेगा, अगर बड़ा चूहा है तो वो कहेगा कि चूहा बड़ा ही होता है, अगर चिड़िया छोटी चिड़िया देखता है तो वो कहेगा कि चिड़िया छोटी होती है, अगर बड़ी चिड़िया देख ले, मान लो चील बाज देख ले, तो सोचो कितनी बड़ी होती है, और चूहा छोटा होता है तो वो कहेगा कि चिड़िया बड़ी होती है। तो ये चीज़ें हैं, यानी अनुभव पर निर्भर करता है, जो चीज़ जैसी देखेगा वैसा वो करेगा, ठीक है। तो इसी क्रम में वो लगाएगा जैसा वो देख रहा है, ठीक है। सिक्स पॉइंट पर बात करते हैं, एक शिक्षक को बच्चों की गतिविधि को, बच्चों को गतिविधि करने का मौका देना चाहिए। मैंने क्या कहा, बच्चों को गतिविधि करने का मौका देना चाहिए। जो भी चीज़ बच्चा कर रहा है, बच्चे को चार पांच बच्चों के साथ बैठा दीजिए, करो काम यार, जो बोलते हैं आ, साथ में काम करने वाली जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, ये चीज़। और उनके कामों की प्रशंसा भी करनी आपको है। भले ही बच्चे यार, भले ही आप देखो यार, कुछ बच्चे अच्छा कर पाते हैं, कुछ अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो जिस बच्चे ने अच्छा नहीं किया है फिर भी आपको उसको तारीफ़ करनी है। क्यों? क्योंकि अगर आप तारीफ़ नहीं करेंगे तो बच्चा आगे काम करना छोड़ देगा, वो डिमोटिवेट हो जाएगा भाई, सिंपल सी बात है। इसलिए हमें ये चीज़ करनी है। तो ये सब चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ वो सब चीज़ें सही हैं, ध्यान रखिए, है ना। तो यार सुनो यार, बड़े मज़ेदार चीज़ें, मैंने जब देखा है, मैंने वीडियो बनाई यार, मुझे तो मज़ा आ गया बिल्कुल, ठीक। चैप्टर टू, पौधों की परी। पहले पॉइंट की बात करते हैं, मशहूर कलाकार हैं एक विष्णु चिंचलाकर, चिंचालकर, विष्णु चिंचलाकर इंदौर के रहने वाले हैं, मध्य प्रदेश के। ऐसे सूखे पत्तों से बढ़िया चित्र बनाते हैं। तो वो क्या है, वो चित्र बनाते हैं ऐसे, कोई यहाँ पे बना दिया, यहाँ पे दूसरी पत्ती रख दी और यहाँ पे ऐसे चित्र बनाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे बनते हैं, मैंने देखा है यहाँ पे, ठीक है। तो इनका नाम याद रखना, विष्णु चिंचलाकर। पॉइंट टू पे आते हैं, बच्चों को पेड़ पौधों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए। यार ये बहुत अच्छी लाइन है यार, पेपर में जो ये जो सेंटेंस है ना, ये जो पॉइंट है पूरा उठा के पूछ लिया गया है। पूछा गया है कि अगर बच्चों को पेड़ पौधों के प्रति संवेदनशील बना, संवेदनशील बनाना है तो क्या करना होगा। तो बच्चे को सीधा बोल दीजिए कि बेटा आप एक पेड़ लगाओ, उसमें पानी डालो, उसकी देखभाल करो, देखो सूख तो नहीं जा रहा है, क्या उसकी आवश्यकता है, बारीकी से उसका अध्ययन करने के लिए कहा जाएगा। इससे क्या होगा कि बच्चे के अंदर पर्यावरण के प्रति लगाव भी बढ़ेगा। तो लगाव बढ़ाने की बात करें या पेड़ पौधे के प्रति संवेदनशील बनाने की बात करें तो आपको यही बोलना है क्या कि बच्चे जाओ बेटा पेड़ पौधे लगाओ जाके, ठीक है, उसकी देखभाल करो। यार ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछा गया CTET में, ध्यान देना। चैप्टर नंबर थ्री, बस इतना इतना है काम की चीज़ अपने, पानी रे पानी।
इसमें क्या है, देखो पानी की समस्या में ध्यान आती है कि जब आप मूवीज़ में देखते होंगे कि बहुत से लोग कुछ अपर कास्ट के हैं, कुछ लोअर कास्ट के हैं, तो लोअर कास्ट के लोगों को पानी भरने नहीं दिया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि कुछ कुछ लोगों को आम स्रोतों से पानी नहीं लेने दिया जाता है। इस पर चर्चा करनी चाहिए। जो चर्चा वर्ड है ना यार, बहुत मस्त वर्ड है, बहुत खतरनाक वर्ड है, और इसको यूज़ करना है, हमेशा चर्चा करनी है, बच्चों के साथ ही चर्चा करनी है, या तो बच्चे आपस में चर्चा करें और उसमें भी आपको इन्वॉल्व होना है, ठीक है। तो ऐसे विषयों पर जो चर्चा जो है बहुत ही संवेदनशीलता से करनी है, मतलब बहुत ही झाड़ू तरीके से नहीं, मतलब ये नहीं कि ये चीज़ गलत ही है या चीज़ ये ये चीज़ वैसी है ऐसी है, ये चीज़ नहीं बोलनी है, आपको बस प्यार से समझाना बच्चों के, ठीक है। तो इससे क्या है, भेदभाव जैसे जो वर्ड हैं, जो भेदभाव जैसे जो विषय हैं, इनके प्रति संवेदनशीलता बच्चों की बढ़ेगी। अगर आप स्टार्टिंग से ये चीज़ नहीं सिखाएंगे तो आगे चल के बच्चे के दिमाग में कुछ और ही भर जाएगा, है ना। तो ये चीज़ हमें नहीं करनी है हम लोग को है, तो क्या है, संवेदनशीलता बढ़ानी है, ठीक। चैप्टर नंबर फोर की बात करेंगे, हमारा पहला स्कूल। भाई बच्चों का पहला स्कूल क्या होता है बताओ? परिवार में पैदा होते हैं तो बच्चों को जो प्रारंभिक स्कूल होता है वो उनका परिवार ही होती है, सिंपल सी बात है। तो परिवार क्या है, पहला स्कूल है, सिंपल, खत्म बात। चैप्टर नंबर फाइव पे आते हैं, छोटू का घर। छोटू का घर, बच्चा है कोई छोटू, ठीक है। अ, देखते हैं, शिक्षक को बच्चों के, बच्चों से उनके घर की बातचीत को संवेदन, संवेदनशीलता से करने की आवश्यकता होती है। भाई घर की बातचीत करनी है, क्यों करनी है? देखो बच्चा जो रहता है घर में रहता है और दूसरी बात रहता है स्कूल में, दो जगह रहता है। तो स्कूल में तो चीज़ें पता है उसको, लेकिन घर की चीज़ें भी कक्षा में शेयर करें, क्योंकि हर बच्चा अलग-अलग घर में रहता है, अलग-अलग तरीके से रहता है, उसके आसपास की चीज़ें सभी अलग-अलग हैं। तो जब बच्चा अपने घर की बात आपसे बताना चाहे तो आपको सुनना चाहिए, ठीक है। तो उसको संवेदनशील, हाँ, संवेदनशीलता से आप उसकी बात सुने या बातें उसकी करें, अपने घर की, उसके घर की, सब कुछ सुने, ये सब करने की आवश्यकता है। तो जैसा सेंटेंस, अगर आपको ऐसा सेंटेंस वहाँ पे पेपर में दिख जाए तो आप सही मानेंगे उसको, ठीक है। अगला पॉइंट, चूहों की बात कर लेते हैं। चूहों में देखने की क्षमता, यानी कि देख वो कम पाते हैं, ठीक है, लेकिन सूंघने, छूने, सॉरी, सुनने, छूने और स्वाद वाली जो क्षमताएं होती हैं वो बहुत तीव्र होती हैं। ये पेपर में पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट लाइन है। अगले पॉइंट की बात करेंगे, गांधी जी की जो एक सौ पचासवीं वर्षगांठ है वो कब मनाई गई थी? स्वच्छ भारत अभियान से शुरुआत हुई थी इसकी। हाँ, एक सौ पचासवीं वर्षगांठ पे स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत हुई थी। तो अब जब NCERT में दिया है तो पूछ सकता है भाई। यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि जो शिक्षक है ये चीज़ भी ध्यान दे कि ऐसा नहीं है कि किसी बच्चे का घर बहुत अच्छा बना है तो उसकी बात बड़े ध्यान से सुने, और जिस बच्चे का घर थोड़ा कच्चा बना है या फिर छोटा बना है तो उसकी बात ना सुने। इससे क्या होगा कि बच्चे के अंदर थोड़ा सा मनमुटाव हो जाएगा, या बच्चा अपने आप को बहुत ही कम स्तर का समझने लगेगा। तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी, ऐसी चीज़ों से हमें आपको, अ, हमको, आपको, सबको बचना चाहिए, ठीक है। चैप्टर नंबर 6 की बात करेंगे, खाना अपना अपना। भैया खाने की बात है गई, देखते हैं क्या है। बच्चों से संबंध बनाना और ऐसा माहौल बनाना ज़रूरी है जहां उनकी बात संवेदनशील, संवेदनशीलता से सुनी जाए। मैंने वही बात बताई, तो ऐसा माहौल आप बना दो, ऐसा नहीं कि आपने बच्चों को बिल्कुल डांट करके रखा है कि नहीं शांत रहना है, आपको बातें शेयर नहीं करनी है, आपके घर की कहानी मत सुनाओ, ये मत करो, वो मत करो, ये सब नहीं करना है यार। आपको संबंध बच्चों से अच्छे बनाने हैं, आपको दोस्त बनाना है बच्चे को, ठीक है। दोस्त को जब बच्चा बना लोगे ना, ओ सॉरी, बच्चे को जब दोस्त बना लोगे तब सब कुछ अच्छा हो जाएगा यार, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट की बात करते हैं। चीन का जो हांगकांग शहर है वहाँ के लोगों को सांप का मांस खाना बहुत पसंद है, जिसे, अ, लिंग हू फेन कहा जाता है, ठीक है। मांस को कहा जाता है लिंग हू फेन, और यहाँ पे लिंग हू फेन नाम का त्यौहार भी मनाया जाता है, ठीक है। तो ये, अ, कई बार पेपर में पूछा गया है, ध्यान देना। अगला पॉइंट, कश्मीर में सरसों के तेल में बनी मछली खाई जाती है, ठीक है। अ, अगले पॉइंट की बात करेंगे, जबकि गोवा में नारियल के तेल में बनी हुई समुद्र की मछली खाई जाती है। क्या मतलब है इसका? देखो यार, कंफ्यूज मत होना, ध्यान देने की बात यह है, जहाँ पे जिस चीज़ की अवेलेबिलिटी ज़्यादा है, जो चीज़ जहाँ पर ज़्यादा उत्पन्न होती है, पैदा होती है, आसानी से उपलब्ध है, वही चीज़ इंसान यूज़ करेगा, ठीक है। देखो गोवा क्या है, समंदर के किनारे है, तो वहाँ पे, वहाँ पे नारियल की उत्पादन जो होता है बहुत ज़्यादा होता है, तो नारियल के तेल में बना के खाते हैं। समुंदर उसके पास में है तो समुद्र की मछली खाई जाती है। कश्मीर में क्या है, वो समुद्र के किनारे भी नहीं है, वहाँ पे नारियल भी पैदा नहीं होता, तो क्या मतलब है भाई, वो सरसों के तेल में खाएंगे, क्योंकि वहाँ पे सरसों, उत्तर जो भारत है वहाँ पर, अ, सरसों का उत्पादन ठीक ठाक हो जाता है। तो चलो आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर, ओ सॉरी अभी भी है इसमें, चलो भाई केरल, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है यार। केरल के लोगों को टैपियोका खाना बहुत पसंद है। टैपियोका क्या है ये चीज़ किसी को शायद नहीं पता होगी, ये मैंने चीज़ें थोड़ी सी एक्स्ट्रा ऐड कर ली है यहाँ पे, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, पूछ सकता है पेपर में। तो जो टैपियोका है मूलतः टैपियोका प्लांट या फिर कसावा प्लांट कह सकते हो, कसावा प्लांट या सागो पेड़, सागो पेड़ की जड़ों से प्राप्त स्टार्च को कहा जाता है, ठीक है। अगली पॉइंट बात करते हैं, भारत में मूल रूप से टैपियोका का प्रयोग साबूदाना जो हम लोग खाते हैं यार, बड़े मज़े से साबूदाना खाते हैं, जो खीर बनती है यार बड़ी मस्त लगती है, तो टैपियोका जो पल्स होती हैं के रूप में किया जाता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत अधिक होती है। कहाँ से बनता है? टैपियोका से ही बनता है, वो टैपियोका ही है। हम लोग को पता ही नहीं था कि हम लोग टैपियोका, टैपियो, सॉरी, टैपियोका भी खाते हैं, हम लोग को पता ही नहीं था, हमको तो लगा था भाई केरल में ही मिलता है, नहीं हम लोग भी खाते हैं, ठीक है। तो केरल में टैपियोका का प्रयोग नारियल के साथ किया जाता है। क्यों किया जाता है, ध्यान दो यार, क्योंकि वहाँ पर नारियल आसानी से उपलब्ध है इसलिए करते हैं, सिंपल बात है। अगर वहाँ पे मान लो नारियल नहीं होता तो वो सरसों के तेल में खाते, खत्म बात, ठीक। चैप्टर नंबर सेवन, बिन बोले बात। देखो यार, अगर वीडियो पसंद आ रही है, चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो वीडियो को लाइक कर दो यार, वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और शेयर तो करना ही करना है, ठीक है। तो यार ये चीज़ें हमें कहना का मन नहीं करता है, आप लोग अगर अच्छा लगेगा तो कर ही देंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो देखो यार, मैंने एक एक चीज़ वहाँ से उठाई ज़रूर है, लेकिन आ, लिखने में ये सब करने में बड़ा मेहनत लगती है, ठीक है। तो मेहनत के लिए यार थोड़ा एक लाख तो बनता है। चलो अगला पॉइंट देखते हैं। जिन घटनाओं को बच्चे समझ पाएँ, जिनसे स्वयं को जोड़ पाएँ, उनको चुनना है। मतलब एक शिक्षक ऐसा नहीं है कि यार कुछ भी उठा के कठिन से कठिन और बड़ा बड़ा विस्तृत जो एक विषय है उसको उठा के लेके आए और बच्चों के सामने प्रस्तुत कर दिया। नहीं भाई, गलत हो जाएगा। जब तक बच्चे अपने आप को उससे कनेक्ट नहीं कर पाए, अगर स्वयं को जोड़ नहीं पाए तो मतलब वो समझ भी नहीं पाएंगे। इसलिए ऐसी घटनाएं जिसमें बच्चे खुद को फिट कर सकें, है ना। इसलिए कहानियाँ, छोटी छोटी जो कहानियाँ होती हैं, क्योंकि कहानियों में बच्चे अपने आप को खुद ढाल लेते हैं, क्योंकि उनके साथ वो चीज़ें हो रही होती हैं, साथ में खेलते हैं कि ये हो गया, खेलते हैं वो हो गया, तो ये सब चीज़ें हैं। और प्रभावी ढंग से नाटक के रूप में भी प्रस्तुत कर पाएँ, तो ये चीज़ें क्या हैं भाई, स्वयं से जोड़ने की बात है। चलिए, श्रवण अक्षम बच्चों के बारे में चर्चा करके इस विषय पर संवेदनशीलता बढ़ाई जा सकती है कि सभी बच्चे भिन्न भिन्न क्षमता वाले होते हैं। देखो, ऐसे अगर आपसे कहोगे कि भाई आ, सभी की क्षमता अलग अलग है, नहीं समझ में आएगा। लेकिन जब एक बच्चे के, ऐसे बच्चे के बारे में चर्चा करोगे कि भाई वो सुन नहीं पाता है या बिल्कुल कम सुन पाता है या कोई बच्चे को कम दिखता है आंखों से, ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। इन बच्चों के बारे में संवेदनशीलता से चर्चा करिए और उनकी संवेदनशीलता बढ़ानी चाहिए हमें कि जो सामान्य बच्चे हैं वो उन बच्चों की कमियों को समझ पाएँ और उनके प्रति उनका जो व्यवहार है वो अच्छा हो सके, ठीक है। देखो कभी-कभी क्या होता है, हम लोग पढ़ रहे होते हैं, पढ़ा रहे होते हैं, तो बहुत से बच्चे कहते हैं अरे सर क्या पढ़ा रहे हैं, बड़े आराम आराम से, थोड़ा जल्दी पढ़ाइए। तो देखो दिक्कत क्या है, आपके साथ ये भी देखिए कि यार मैं तो अच्छा हूँ या मेरा दोस्त तो अच्छा है या मैं उतना अच्छा नहीं हूँ, तो अगर कोई इंसान भागता चला जाएगा तो आप तो पीछे रह जाओगे ना। अगर आप थोड़ा सा कम है या फिर दूसरा दोस्त आपका कम है तो ध्यान रखो यार आपस में एक दूसरे का, ठीक, सिंपल सी बात है। ये चीज़ें बच्चों में हमें बढ़ानी है। नृत्य में इशारों और चेहरे के हाव भाव का इस्तेमाल किया जाता है। आप देखते हैं यार नृत्य जब करते हैं, अब तो खैर चीज़ें कम होती चली हैं, बस कूद लो हो गया सब नृत्य। पुराने नृत्य देखिए यार कितने हाव भाव चेहरे पर दिखते थे, इनको क्या कहा जाता था, मुद्राएं कहा जाता था, ठीक है। तो ध्यान रखो, ये पूछ सकता है कि क्या कहा जाता है, मुद्राएं, सिंपल बात। कक्षा आठ, पंख फैलाएं उड़ते जाएं, पक्षियों की बात यहाँ पे करनी है। तो पक्षियों बच्चों को पक्षियों आदि का अवलोकन करने का अवसर दिया जाए, जिनसे जिससे क्या होगा, अवलोकन करने की क्षमता का विकास होगा। अवलोकन भाई देखो, अवलोकन करने का जब अवसर दोगे तभी तो क्षमता का विकास होगा। तो सिंपल बात है यार, बच्चे को कक्षा के बाहर ले जाओ, देखो जानवर है, पक्षी है, सब कुछ है। आपके घर में भी अगर छोटे बच्चों को देखा होगा, जानवरों के प्रति उनका कितना लगाव होता है, पक्षियों के पीछे वो भागते रहते हैं कि वो पक्षी, अरे बर्ड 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 चिल्लाते रहते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, यही चीज़ें जो हैं आगे सृजनात्मकता को बढ़ावा देती हैं। अगर आप बच्चे को बाहर नहीं ले जाते हैं तो I am sure कि कुछ दिन के बाद वो बच्चा उतना एक्टिव नहीं रहेगा जितना होना चाहिए उसको, ठीक है। तो टहलाओ बच्चे को, घुमाओ। ईवीएस हमेशा यार पर्यटन पे बहुत फोकस करता है, बाहर ले जाने पे, ठीक है, आसपास की चीज़ों पर। तो ये ऐसे सेंटेंस पेपर में पूछे आते हैं, है ना। तो ऐसे सेंटेंस जहां भी आपको दिखे बस वो सही है, बाकी जो गलत है उसको आप समझ ही जाओगे। अगले पॉइंट की बात करते हैं, सभी पक्षियों की चोंच उनके द्वारा खाए जाने वाले भोजन को काटने, चीरने, फाड़ने और तोड़ने आदि के अनुसार होती है। देखो सभी के पास वैसी ही चीज़ें हैं जैसी उसको आवश्यकता होती है, है ये नहीं।
अब सोचो यार, जो इंसान समंदर में रहता है, जो मछलियां हैं समंदर में रहती हैं, तो उनके पास पंख ऐसे हैं जो सॉरी जो जिनसे उड़ती हैं, क्या उड़ती बता रहे हैं, सॉरी, तो मतलब जो मछलियां होती हैं उनके तैरने के लिए अलग सिस्टम बना हुआ है, पक्षियों में उड़ने का अलग सिस्टम है, तो उनके खाने पीने का सिस्टम भी अलग है, सब कुछ अलग है। वो पानी में रहती हैं मछलियाँ तो उनके गड़फल हैं, ठीक है ना, गिल्स जो होते हैं सांस लेने के लिए, है ना, तो वो सब चीज़ें हैं अलग अलग। और यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो मैंने यहाँ पे नोट नहीं करी, क्योंकि वो पक्षियों से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो कक्षा जो चार की बुक है NCERT की, उसमें बहुत डिटेल में दिया है, तो हम उसको वहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। चलो अगले चैप्टर पे चलते हैं। चैप्टर नंबर बारह, काम अपने अपने, ठीक है भाई, देख लेते हैं अपना अपना काम क्या है। पाठ पढ़ने से पहले बच्चों को चित्र को ध्यान से देखने और समझने का मौका दिया जाए, जिससे उनमें चित्र अवलोकन का कौशल विकसित हो। देखो कौशल जो स्किल्स हैं यार, वो डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। आजकल क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं, चीज़ें हम लोग कर कर ही नहीं पाते हैं यार। हम सोचते हैं ये करना स्टार्ट कर दें, वो करना स्टार्ट कर दें, नहीं कर पाते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं यार बहुत फास्ट कर जाते हैं और वो अपनी फील्ड में बहुत आगे हैं। क्यों? क्योंकि बचपन में हम लोगों ने ऐसी चीज़ें करी ही नहीं। इसलिए अभी से मैं बता रहा हूँ भाई, आपके बच्चे हों या आपके घर में कोई बच्चे हों, ऐसा करने दो उनको, ठीक है। तो अवलोकन करने दो, ध्यान देने दो चित्र में, बच्चे को पढ़ाओ जब, तो बच्चे से बोले बेटा किताब खोल के चित्र देखो बस, और कुछ मत कराओ, चित्र देखने दो, बाद में पढ़ाया करेंगे हम लोग, ठीक। ये चीज़ ध्यान दो। परिवार में और एवं शिक्षक के द्वारा बातचीत करते समय यह संदेश मिलना चाहिए कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। यार बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। देखो जब आप बच्चे से बातचीत कर रहे हो तो आप ये पूछते हो कि आपके पिता क्या करते हैं, आपकी माताजी क्या करती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप एक मैसेज दें कि भले ही आपके पिताजी बाहर काम करने आते हैं, कम, कंपनी में काम करते हैं, या फिर टीचर हैं पढ़ाने जाते हैं, या फिर खेती करने आते हैं, तो ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, कोई बहुत बड़ी चीज़ भी नहीं है। मतलब बड़ी तो ऑब्वियस ही है, छोटी नहीं है मतलब, ठीक है। तो मतलब ऐसे बच्चों को ना लगे कि मैं किसान का बच्चा हूँ तो मेरे जो पापा किसान हैं, वो जो किसानी का जो काम है, खेती करने का जो काम है, वो बहुत निम्न स्तर का है, ऐसा बच्चों को कभी ना लगे यार। उस चीज़ को भी आप बढ़ावा देंगे तभी तो बच्चे को अंदर मोटिवेशन आएगा कि हाँ मैं खेती कर रहा हूँ तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तभी तो वो आगे करने के लिए काम, काम करने के लिए प्रेरित होगा, है ना। और एक दूसरे के अंदर संवेदनशीलता भी आएगी कि भाई किसान हैं और हम किसानों पर डिपेंड हैं, जो बाहर के बच्चे हैं, जो शहरों में रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यदि बच्चों द्वारा बताए गए कामों में जेंडर विषमता दिखाई गया है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है जेंडर विषमता। बच्चे अगर कोई चीज़ ऐसी बोलते हैं कि आ, कोई भी चीज़ अगर आपसे सेंटेंस कहें कि खाने बनाने का जो काम है वो मम्मी का है, अगर ऐसा बच्चे कहते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि ऐसे जो रीजंस हैं उन पर आपको चर्चा करनी आवश्यक हो जाती है। क्यों? क्योंकि बच्चे के अंदर एक सेट बन गया है कि यार नहीं, खाना बनाने का जो काम है वो मम्मी ही करेंगी या सिस्टर ही करेगी हमारी, ठीक है। तो ये चीज़ें गलत हैं यार, ऐसा नहीं है, आपको ख़त्म करना है चीज़ें, तो इस पर बात करो, चर्चा करो। मैंने क्या बताया था पहले भी बताया था, चर्चा करना आवश्यक है यार, हर सेंटेंस में तो यही चीज़ लिखी होती है, ठीक।
अगली बात करते हैं, यदि बच्चे स्थानीय तरीकों पर अपने अनुभव बांटें तो किताबी ज्ञान को जीवन से अनुभव को जोड़ पाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, बहुत मज़ेदार इंपॉर्टेंट लाइन। देखो, हर बच्चे का परिवेश अलग है, हर बच्चा अलग-अलग स्थान पर रहता है, तो सबके आसपास की चीज़ें अलग तरीके से हैं। तो क्या होगा कि कक्षा में अगर हर बच्चे से कहा जाए कि अपने अपने घर के आसपास की चीज़ों को बताओ, एक दूसरे से बात करेगा तो बच्चा तभी तो समझ पाएगा यार। और किताबी ज्ञान को जीवन के अनुभव से जोड़ना, जो बच्चे बाहर देख के आए हैं कि आज ये हो रहा था तो वो किताब में लिखा हुआ है, लेकिन अगर किताब का लिखा वो दिमाग में रट लेगा तो वो समझ में नहीं आएगा जब तक कि वो उस चीज़ से रिलेट नहीं करेगा। तो अनुभव से जोड़ना बहुत ज़रूरी है भाई। तो आपका काम है कि बच्चे को अनुभव और किताब के ज्ञान को जोड़ें, आपका काम है, मेरा काम है, ठीक। चैप्टर नंबर थर्टीन, देखो यार बोर तो नहीं हो रहे हो, अगर बोर हो रहे हो तो मैं ये कहूँगा कि थोड़ा सा कोशिश करो यार सुनने की, है ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट वीडियो है यार, इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत मेहनत करी मैंने इसके लिए, आप लोग के लिए बस, ठीक है। नेत्रहीन लोगों के लिए विकसित की गई जो लिपि है, बहुत आसान चैप्टर है ये, ब्रेल लिपि है, सिंपल सी बात है। और लुइस जो ब्रेल थे, लुइस ब्रेल फ्रांस के रहने वाले थे। तीन साल की उम्र में उनकी आंखें खराब हो गई और लेकिन उनकी पढ़ने में रुचि बहुत थी। भाई रुचि अगर आपकी है तो कुछ भी कर जाओगे। तो उनकी रुचि थी पढ़ने में, तो उन्होंने क्या करी, तरकीब सोचते थे कैसे पढ़ूँ मैं, कैसे पढ़ूँ। तो उन्होंने क्या किया भैया, ब्रेल लिपि की खोज कर दी, ब्रेल लिपि ही बना डाली उन्होंने। छः बिंदु होते हैं इसमें, सिंपल ध्यान रखना कि पेपर में पूछा जाता है कि छः बिंदु होते हैं और छः बिंदु के आधार पर उन्होंने जो है पूरी लिपि बना डाली। उनको उभरे होते हैं, कागज़ पे उभार के बनाया जाता है, जिनसे छू कर, उंगली छू कर वो पढ़ा जा सकता है। उससे इंपॉर्टेंट चीज़ एक यहाँ पे देखने देखेंगे हम लोग, ब्रेल लिपि की अगर जानकारी आपको बच्चों को देनी है तो वास्तविक ब्रेल शीट दिखाना चाहिए। मैंने क्या बताया, अगर बच्चे को जैसे आपने चैप्टर पढ़ा दिया ब्रेल लिपि, लेकिन आप बच्चे को शीट जब तक नहीं दिखाएंगे तो कैसे समझ में आएगा कि यार वो चित्र जो उभार है वो बिंदु से कैसे बनाया जाता है, ये सब कैसे। तो वास्तविक वाली चीज़ें जो आसपास की जो आपको मिल जाती हैं, वास्तविक चीज़ें बच्चे के सामने लाकर रखिए जिससे वो कनेक्ट कर पाए, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। चैप्टर नंबर चौदह, कहाँ से आया किसने पकाया। तो यहाँ पे खाना पकाने की बात हो रही है। खाना पकाने की जब बात आती है तो भाई कौन बनाएगा खाना, मम्मी बनाएंगी या सिस्टर बनाएगी, सिंपल बात, सबके दिमाग में ये चीज़ आ जाती है। तो रूढ़िबद्ध धारणाओं की यहाँ पे बात करेंगे। रूढ़िबद्ध धारणाएं मतलब वही जो एक, एक इंसान के माइंड में सेट हो जाता है कि ये चीज़ किसी एक पर्टिकुलर इंसान के लिए बनाई गई है और ये चीज़ किसी, किसी दूसरे पर्टिकुलर इंसान के लिए बनाई गई है। तो ऐसी चीज़ें, यानी कि लड़का लड़की में भेदभाव, जेंडर विषमता पर चर्चा जो है संवेदनशीलता से होनी चाहिए। मैंने इसके बारे में बात कर चुका हूँ पहले भी, ताकि उस पर बच्चे सवाल तो कर सकें और किसी की भावनाओं को ठेस भी ना पहुँचे। देखो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, मतलब बच्चे के दिमाग में ऐसी चीज़ें आपको डालनी है कि अगर कुछ गलत है, भाई जेंडर विषमता जो है अगर वो गलत तो है ही है, सबको पता है, तो इस बच्चे इस पर सवाल उठा सकें कि यार नहीं पापा ऐसा नहीं होता यार, खाना बनाने का काम मैं भी कर सकता हूँ, आप भी कर सकते हैं, ठीक है। और सिस्टर है वो बाहर जा सकती है, बाहर का काम कर सकती है, मार्केट कर सकती है, मार्केट जा सकती है, सामान ला सकती है। तो ये सब चीज़ें उस पर मतलब सवाल भी कर सकें पापा से, अपने घर में, परिवार में, समाज में। उसके अलावा किसी की भावनाओं को ठेस भी ना पहुँचे, मतलब बड़े प्यार से कहनी है, कहने का मतलब ये है, सिंपल बात। अगले पॉइंट की बात करेंगे, बच्चों के परिवेश में दवाई के रूप में प्रयोग किए जाने वाले पेड़ पौधों की पहचान व उनका प्रयोग पारंपरिक ज्ञान की परख और समझ का मौका देगा। क्या मतलब कहने का है कि आप आसपास के जो पेड़ पौधे हैं उनको बताएं कि यार पेड़ पौधे हैं, उनको कैसे पहचानना है, पत्ती कैसी होती है, जड़ कैसी होती है, और उन पेड़ पत्तियों का, पेड़ पौधों का कौन सा पार्ट जो है यूज़ किया जा सकता है दवाई के रूप में। और इससे क्या होगा कि जो उनका पारंपरिक ज्ञान है उसकी परख समझे, परख बढ़ेगी और समझ का भी मौका मिलेगा। उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ एक आती है उपयोग। CTET हमेशा ध्यान देता है उपयोग पर। ऐसा नहीं है कि आपने ज्ञान किताब से पढ़ लिया, समाज से देख लिया, हो गया, दिमाग में आपके भरा है, ठीक है, वो भरा हुआ ज्ञान कभी भी काम नहीं आता जब तक आप उसका उपयोग ना कर लें। तो मेन चीज़ है जहाँ पर उपयोग की बात करेगा CTET, तो वो चीज़ आपको मान के चलनी है, वो ज़्यादा से ज़्यादा सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर पंद्रह, आओ बर्तन बनाएं। चलो बनाते हैं भाई। तो पहले देखते हैं क्या है कहानी का। जो आ, कहानी का नाटक के रूप में प्रदर्शन करने से बच्चों को क्रियाओं का क्रम समझने में सहायता मिलती है। क्या मतलब है? देखो नाटक में एक खासियत ये होती है कि कुछ जो चीज़ें हैं फिक्स हैं, वो क्रम से ही होंगी। पहले ये चीज़ कोई इंसान आएगा वो अपना प्रदर्शन करेगा, उसके बाद वो फिक्स इंसान दूसरा आएगा, फिर तीसरा आएगा, फिर चौथा आएगा, ऐसे। तो इससे क्या होगा कि किसके बाद क्या किया जाना है वो चीज़, यानी क्रियाओं का जो क्रम है उस चीज़ की समझ बढ़ती है। भाई देखो बच्चों को जो चीज़ें नाटक कराते हैं, कहानी सुनाते हैं, कविता सुनाते हैं, ये कोई फर्जी में नहीं सुनाया जाता है, इसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है इसके पीछे। भाई नाटक का उद्देश्य यही है, ये उद्देश्य है नाटक का, ठीक। अगला पॉइंट, बच्चों को अपनी सृजनात्मक विचारों को बताने के पूरे मौके दें एवं स्वयं क्रियाकलाप करने के लिए प्रेरित करें। बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने क्या बताया कि बच्चे के अंदर कुछ अलग-अलग से विचार उठते हैं कि सर इसको अगर ऐसा करूं तो हो जाएगा, अगर उस तरीके से किया जाए तो हो जाएगा। तो आप ये सोचने लगते होंगे कभी कभी, अबे छोटा बच्चा है यार, ये क्या बताएगा हमको, है ना। या पापा सोचने लगते हैं, मम्मी सोचने लगते हैं, अरे बेटा तुम क्या बता पाओगे हमको। ऐसा नहीं है भाई, उसकी बात को सुनो तो पूरा। जब तक आपकी पूरी बात नहीं सुनोगे वो बच्चा यार सोचना ही छोड़ देगा, सृजनात्मकता उसकी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी अगर उसकी बातों को आप सुनेंगे नहीं, अगर पूरे मौके नहीं देंगे उसको तो। दूसरी बात, बच्चे को काम करने का स्वयं मौका दें, क्रियाकलाप करने का। आप बच्चे को कुछ चीज़ें ला के दीजिए और बोलो कि बेटा लोग करो, मज़े करो, इसमें खेलो कूदो, जो करना है करो। खेल को भी बहुत बढ़ावा देता है EVS, है ना। EVS में खेल की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। NCERT बोलता है बच्चों को खेलने दो, बाहर ले जाओ, मैदान में ले जाओ, हमेशा बात करता है।
तो क्या है, क्रियाकलाप करने का मौका दें, प्रेरित करें करने के लिए, ठीक, अपने आप से, स्वयं से। ऐसा नहीं है कि आप करा रहे हैं, प्रैक्टिकल लैब में लेके गए, कभी कभी का हम लोग के साथ क्या होता था, प्रैक्टिकल लैब में लेके गए हैं, शिक्षक अपना खुद ही अपना प्रैक्टिकल करके ख़त्म, हम लोग को कुछ पता ही नहीं है, तभी तो समझ नहीं आया आज तक। तो ऐसा नहीं करना है भाई, गलती मत करो, आप मत गलती, गलती करो, ठीक है। आगे बात करेंगे, हमारे पूर्वज मिट्टी एवं पत्थर के बने बर्तनों का प्रयोग करते थे। आ, मिट्टी के जो बर्तन होते हैं किस मिट्टी से बनाए जाते हैं? चिकनी मिट्टी से। सिंपल बात है, आगे बढ़ते हैं, चिकनी मिट्टी से बर्तन बनाए जाते हैं। चैप्टर नंबर सोलह, बस दो तीन और बचे हैं यार, बस खत्म होने वाला है। और मज़ा आ रहा होगा यार, अगर मज़ा आ रहा है तो यार सब्सक्राइब करो ना भाई, कितनी बार कहूँ यार, अब नहीं कहूँ सकता, अब नहीं कहूँगा मैं, ठीक है, कर देना। चैप्टर नंबर सोलह, खेल खेल में। तो खेल खेल में क्या है भाई, खेल को बढ़ावा देता है ना, इसीलिए खेल चैप्टर रखा गया यहाँ पे, मैंने बताया अभी। स्थानीय मशहूर खिलाड़ियों पर जानकारी एकत्रित करवाएं। ध्यान दो यार, यहाँ पे क्या लिखा है, करवाएं। क्यों करवाएं भाई, आप भी तो कर सकते हैं, किताब, किताब भी तो आती है। हम किताब नहीं देंगे बच्चों को, नहीं देंगे किताब भाई। ऐसे बोलेंगे कि जाओ माता पिता से पूछोगे कि भाई किसान, आप आजकल टीवी पे क्या चल रहा है, कौन से खिलाड़ी किस फील्ड में अच्छा काम कर रहे हैं, कि क्यों करवा रहे हैं यार, क्योंकि बच्चा खुद इन्वॉल्व हो, चीज़ों को खुद करे। उस ऐसा नहीं है कि बनी बनाई खीर सामने मिल गई है और बच्चे ने खा लिया मज़ा आ गया, नहीं यार, खीर बनाने तो दो उसको पहले। तो यही चीज़ हमें करनी है भाई, एकत्रित करवाना है खुद बच्चे से, ठीक। बच्चों को खेलों के बारे में ज्ञान और खिलाड़ियों के प्रति सम्मान, सम्मान को बढ़ावा देगा, क्योंकि बच्चे खुद जब आप चीज़ों के बारे में जानेंगे, सर्च करेंगे नेट से या फिर कहीं से भी आपकी सहायता से, तो क्या होगा, सम्मान बढ़ेगा, ठीक है, खिलाड़ियों के प्रति और खेल के प्रति। समझ आ रहा? चैप्टर नंबर अठारह, चिट्ठी आई है। देखो यार चैप्टर तो नाम चिट्ठी आई है, चिट्ठी आ तो कहीं नहीं रही हमें लग रहा है यहाँ पे, तो जैसा भी है यार, वो कहानी वहाँ पे लिखी तो मैंने कहानी यहाँ पे नहीं उठाई है, सिंपल जो काम की चीज़ें थी मैंने उठाई है। पुराने ज़माने के बारे में पता करने का एक महत्वपूर्ण स्रोत बुजुर्ग है यार। ऐसे ये बिल्कुल मैंने क्या बताया था, एक क्वेश्चन हुआ था, इस पर एक सीधा क्वेश्चन सीटेट में पूछा गया है कि अगर आ, ये पता करना हो कि पुराने ज़माने में ऐसी बहुत सी चीज़ें हुआ करती थी जो आज नहीं है, तो अगर बच्चा जानना चाहता है तो वो कहाँ से पता करेगा? तो भाई सिंपल बात है यार, बुजुर्ग के पास भेज दो, कुछ जो बूढ़े लोग हैं, वृद्ध लोग हैं, उनके पास भेजो, वो बताएंगे कि बेटा हमारे ज़माने में ये हुआ करता था। आज भी कहानी सुनने को हम लोग को मिलती कि हमारे ज़माने में ये होता था, अब तो दिखाई नहीं देता वो चीज़। तो क्या है, चर्चा करें यार, समझने के या समझने से बच्चे बुजुर्गों से बात करने के लिए प्रेरित होंगे, है ना, प्रेरित करेंगे और क्या होगा, चर्चा करने का एक मौका मिलेगा, और जो कि चर्चा जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक। और उदाहरण देने के लिए वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग करना चाहिए। जैसे मैंने बताया ना, ब्रेल लिपि अगर आप बताना चाहते हैं ब्रेल लिपि के बारे में, तो वास्तविक ब्रेल शीट आप बच्चों को दिखाएं। तो यहाँ पे यही है कि यार वास्तविक वस्तुओं की बात यहाँ पे करें, ऐसा नहीं है कि जो चीज़ें एग्जिस्ट ही ना करती हैं, जो जिस वस्तु तक बच्चा पहुँच ही ना पाए कभी, उस, उस वस्तु का उदाहरण दें। तो ऐसे उदाहरण का क्या मतलब है यार, ऐसी उदाहरण दो जो बच्चा खुद देख सके, छू सके, काम कर सके उसके साथ, या आसपास दिख सके, है ना, अरेंज कर सके कहीं से, ऐसी चीज़ करनी है हमें। चैप्टर नंबर अट्ठारह, कुछ ही चैप्टर बचे हैं, इंपॉर्टेंट है, देखना यहाँ पे आ, क्या है, ऐसे भी होते हैं घर, ये इंपॉर्टेंट है यार, हमेशा एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, एक क्या दो आ सकते हैं इससे। भूपेन एक बच्चा है, वो कह रहा है कि मैं असम के मोलन गांव से आया हूँ, हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर जो हैं ज़मीन के दस से पंद्रह फुट ऊपर बने होते हैं, इन्हें जो है मजबूत बांस के खंभों पर बनाते हैं, यह घर अंदर से भी लकड़ी के ही बने होते हैं। देखो सीधी सी बात है, वहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है इसलिए बांस आसानी से अवेलेबल है, लकड़ी आसानी से अवेलेबल है, बारिश होती है तो पानी भर जाता है, तो क्या है भाई, लकड़ी ऊपर खंभे बना लिया, खंभे के ऊपर घर बना लिया, ये देखो खंभे खड़े हैं, यहाँ पे आपका लकड़ी का घर बना हुआ है, ठीक, क्योंकि जो ये चीज़ें आसानी से अवेलेबल हैं, ठीक, और सीढ़ी लगी होती है यहाँ पे ऊपर जाने के लिए, सीढ़ी लगी होती है, खत्म बात। भूपेन हो गया। चमेली, वो भी एक लड़की है कोई, आ, मैं मनाली से आई हूँ, जो एक पहाड़ी इलाका है। मनाली एक पहाड़ी इलाका सबको पता है भाई, घूमने जाते हैं वहाँ पे सर्दी ठंडी के सॉरी गर्मी के मौसम में। यहाँ भी बारिश बहुत होती है, बारिश वहाँ भी अच्छी होती है, लेकिन साथ में बर्फ़ भी पड़ती है। जब ठंड ज़्यादा हो जाती है तब धूप में बैठना अच्छा लगता है। हमारे जो मकान होते हैं वो पत्थर या लकड़ी से बने होते हैं। भाई पहाड़ी इलाका है तो वहाँ पे पत्थर बड़ी आसानी से अवेलेबल होता है और लकड़ी भी वहाँ पे मिल जाती है जो पहाड़ों पे उगती है खास करके, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो छत होती है वो ढालू बनाई जाती है। क्यों? क्योंकि जब बर्फ़ गिरे तो ये जो ढालू छत से ये नीचे उतर जाए। और यहाँ पे जो अपना जो सुखाने के लिए जो चीज़ें होती हैं वो अपना छत पे लोग बाद में सुखा देते हैं गर्मियों के मौसम में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, अगर इनको आप लोग डिटेल में अलग वीडियो में पढ़ा दूंगा, चिंता मत करो यार तुम लोग, ठीक है। या आपके पास बुक है, मुझे कमेंट सेक्शन में कर सकते हो कि आपको क्या चाहिए, क्या कंटेंट चाहिए। वीडियो के लिए आप बता सकते हो कि ये टॉपिक मुझे पढ़ना है, बताओ कमेंट में, वीडियो बनाई जाएगी फिर उसकी, है ना। चलो काशीराम, ये भी एक बच्चा है, वो कह रहा है कि मैं राजस्थान के एक गांव से आया हूँ, हमारे यहाँ बारिश बहुत ही कम होती है। भाई राजस्थान में बारिश बहुत कम होती है, सबको पता है। गर्मी खूब पड़ती है, रेगिस्तानी इलाका है भाई, क्योंकि हम लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं और घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं। इन दीवारों को मिट्टी से लीप और पोत कर सुंदर बनाया जाता है। देखो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ पे मोटी दीवारें बनाई जाती हैं मिट्टी की, क्योंकि मिट्टी क्या है भाई, लगभग लगभग कुचालक मान सकते हो उसको, या बहुत ही कम गर्म होती है, तो बाहर की जो गर्मी है वो मोटी दीवार से अंदर नहीं आने पाती, इसलिए मिट्टी का बनाते हैं। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे ईंटें नहीं है, बन सकती हैं ईंटें, ठीक है। तो ये सब चीज़ें। दूसरी बात, कटीली झाड़ियों से बने होते हैं, क्योंकि वहाँ पे कटीली झाड़ियाँ ही होती हैं, तो कटीली झाड़ियों से बना सकते हैं भाई, और उनके पास कोई वो भी नहीं है। सुंदर लीप लीप पोत के वहाँ पे डिज़ाइन वगैरह बनाते हैं कि अच्छा देखिए मिट्टी, है ना। उसके अलावा भी जो लीप लीपना, जो गोबर से लीपने की जो बात हो रही थी वहाँ पे, वो इसलिए करते हैं क्योंकि गोबर में क्या है कि कीड़े मकोड़े वहाँ पर नहीं पहुँचते, चूने से पोत देते हैं। अगर जहाँ पे चूने की बात करेंगे तो चूने और गोबर की अगर बात करें तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर कीड़े मकोड़े इन दोनों चीज़ों से दूर रहते हैं, इसलिए यूज़ किया जाता है, ठीक।
सिकारा, सिकारा क्या है भाई? एक प्रकार की लकड़ी की नाव है, एक प्रकार की लकड़ी की नाव है। जम्मू कश्मीर के डल झील, जो जम्मू कश्मीर का डल झील है उसके आसपास के इलाकों में प्रयोग की जाती है। और वहाँ पर सिकारे की जो रेस है, मतलब सिकारे जो, जो सिकारा नाव है, इसकी रेस भी वहाँ पर करी जाती है। देखो यहाँ पे एक सिकारा नाव की जो एक फ़ोटो बनी है, ध्यान देंगे। ये क्या होता है, थोड़ी सी ओपन होती है और ऊपर से एक टेंट टाइप का बना होता है, अंदर से बहुत ही नक्काशी होती है यार, बहुत ही सुंदर दिखता है अंदर से ये। और जो पर्यटन जो बाहर से आते हैं अपने यहाँ पे, हम लोग अगर जाएँ यहाँ से, मैं तो यूपी में रहता हूँ खैर, तो ये वहाँ पे बहुत अच्छा लगता है देखने पे, ठीक है। चार चिनार, चार चिनार क्या है? लोकुट डल, ठीक है, अभी बात करते हैं। रूपलंक, बोट डल, ये दोनों जो है द्वीप हैं। चार, चार चिनार और रूपलंक जो दो द्वीप हैं, कहाँ पे हैं? डल झील के अंदर स्थित है। ये, ये चीज़ मैंने थोड़ा सी एक्स्ट्रा ऐड कर दी यहाँ पे, क्योंकि पूछ सकता है यार भाई, ज़्यादा गेन कर लोगे तो कोई दिक्कत थोड़ा ना हो जाएगी, है ना। तो डल झील में स्थित द्वीप हैं। चार चिनार होने, चार, सॉरी, चिनार के जो चार पेड़ होने के कारण इसका चार चिनार द्वीप नाम पड़ा है, ठीक है। द्वीप है उस पर चार चिनार के बड़े बड़े पेड़ हैं, इसलिए उसका नाम चार चिनार पड़ा गया। और यहाँ पर हाउस बोट भी चलते हैं, जो डल झील है उसमें हाउस बोट चलते हैं। अब हाउस बोट की खासियत क्या होती है भाई, पूरा का पूरा मकान ही आप नाव पे बना लेते हैं, ठीक है, और यहाँ सब इसी में रहते हैं हमेशा। तो ये चीज़ है, हाउस बोट यहाँ पे चलते हैं, कहाँ पे? डल झील में। इग्लू की बात करेंगे। इग्लू एक बर्फ़ का छोटा घर होता है जिसमें घुसने के लिए एक छोटा छेद होता है, ठीक है। यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनके क्या बोलते हैं? एस्किमो बोलते हैं, उन लोगों को एस्किमो कहा जाता है। और जो पृथ्वी के उत्तरी हिस्से, यानी जो हमारी पृथ्वी का उत्तरी हिस्सा है, वहाँ पे आर्कटिक क्षेत्र हमेशा बर्फ़ ही गिरती है यार, धूप क्योंकि लगती नहीं है, छः छः महीने के दिन और रात होते हैं वहाँ पे, तो ये चीज़ें आर्कटिक क्षेत्र। यहाँ के जो मूल निवासी हैं इनको इनुइट कहा जाता है, इनुइट, समझ रहे हो ना, मूल निवासियों को इनुइट कहा जाता है। यहाँ ये भी थोड़ी सी मैंने एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे नोट कर ली है, ठीक। एक चीज़ और पेपर में पूछी गई है कि अब ये बर्फ़ का ही घर है तो ठंडी अंदर क्यों नहीं जा रही बाहर की, ठीक है। वो इसलिए नहीं जाती है क्योंकि जो बर्फ़ के, जो बर्फ़ होती है इनमें थोड़ी सी हवा होती है, बीच में गैप होता है, ठीक है। तो इस हवा के चक्कर में हवा क्या होती है, जो वायु होती है हमारी है उसमें का कुचालक होती है, तो बाहर की जो ठंडक है वो अंदर नहीं जाने देती है, यही कारण है। चलिए ये हमारा बस लास्ट, लास्ट स्लाइड है, स्लाइड है ये। नाइनटीन्थ चैप्टर की बात करेंगे, हमारे साथी जानवर, हमारे साथी जानवर की बात कर रहे हैं। तो जैसे वहाँ पे हम लोगों ने बात करी थी पेड़ पौधों के प्रति संवेदनशील बनाने की बात कर रहे थे, तो क्या कहा था, पेड़ पौधों को बच्चे एक, एक पेड़, एक पेड़ लगाएं, उसको पानी दें, वहाँ पे बात करी थी उनकी देखभाल करें। तो यहाँ पर भी अगर बच्चों को जानवरों के प्रति संवेदनशील बनाना है तो बच्चों की जानवरों की भावनाओं के बारे में चर्चा करने की आवश्यकता है। मतलब कि जानवरों को भाई पानी की आवश्यकता होती है, उनके रहने के लिए घर यानी कि जंगल की आवश्यकता होती है, है ना, जो कि आजकल पूरी तरह से मिटाए जा रहे हैं। कोई भी जानवरों पर ध्यान नहीं दे रहा है, जिसको मन कर रहा है अपनी खुशी के लिए मारे जा रहा है, काटे जा रहा है, सब कुछ कर रहा है। तो क्या है भाई, संवेदनशील बनाओ उसको, बच्चों को, ठीक है। या तो मांस के लिए काट रहे हैं, या फिर ऐसे ही मज़े में उड़ा दे रहा है, कोई हिरन मार दे रहा है, कोई काला पीला हरा नीला सब कुछ काटे पीटे धरे दे रहे हैं, क्या मतलब है यार इन सब चीज़ों का। तो क्या है, संवेदनशील बनाओ बच्चों को, संवेदन सॉरी संवेदनशील, थोड़ा कहने में दिक्कत होने लगती है, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। उनकी देखभाल करने को कहा जाए, वही चीज़ है ना, जैसे पेड़ की बात करें तो यहाँ पे जानवरों की बात। चैप्टर नंबर 21, तरह तरह के परिवार। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, देखो परिवार मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक तो होता है एकल परिवार, एक होता है संयुक्त परिवार। एकल परिवार में क्या होता है, माता पिता और उनके बच्चे, बस इतने ही लोग रहते हैं। संयुक्त परिवार में क्या होता है, माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, इनके बच्चे, चाचा चाची के बच्चे, तो ये काफ़ी बड़ी ज्वाइंट फैमिली जिसको बोलते हैं हम लोग हैं, तो ये संयुक्त परिवार होता है। इसके अलावा यदि कुछ बच्चे अपने परिवार के सदस्यों की आदतों जैसे कि नशीले मादक दवाओं की लत के बारे में बताना चाहते हैं तो ऐसे किस्तों पर बातचीत जो है बड़ी ही संवेदनशीलता से की जानी चाहिए। देखो यार, सभी के घर में तो ऐसा नहीं होता है कि सभी लोग अच्छे हों, तो किसी कुछ बच्चों के घर में माता पिता क्या है भाई, कोई नशा कर रहा है, कोई दारू पी रहा है, है ना, कोई बीड़ी पी रहा है, कोई तंबाकू खा रहा है, तो ये सब चीज़ें हैं। नशीले मादक पदार्थों की लत जो है इसके बारे में बच्चों से डिस्कस करना चाहिए बड़े आराम से यार, मतलब ऐसा नहीं है कि गलत तरीके से डिस्कस कर लें और बच्चे भी उस चीज़ों में लग जाएं। तो उसके नुकसान भी बताओ यार, हानिकारक प्रभावों की चर्चा कक्षा में होनी ज़रूरी है, ठीक है। अगर बच्चे अपने परिवार के बारे में बता रहे हैं कि मेरे परिवार में ऐसा दिक्कत है, तो उनकी बात को सुने, ठीक है, समझेंगे तभी तो यार बच्चे समझ पाएंगे वो चीज़। चलो ठीक है, तो ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है अभी, तो थोड़ी और हम लोग बात करेंगे, है ना। तो अब आप लोग बताएं कि आप लोग को वीडियो कैसी लगी, क्योंकि मैं जब रिकॉर्ड करने की सोच रहा था यार, तब मेरे दिमाग में आ रहा था पता नहीं यार मैं क्या बोलूँगा, कैसे मैं समझाऊंगा ये सब चीज़ों को, तो बड़ा मैं नर्वस था यार। लेकिन मुझे लगता है जब मैं बोल रहा था, पढ़ा रहा था, तो मुझे लगा कि यार नहीं ठीक है, कोई खास दिक्कत नहीं आ रही। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत लग रही है, आपको कहीं भी कोई भी सी छोटी सी भी प्रॉब्लम लग रही है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ यार। कमेंट करना बहुत ज़रूरी है। लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं, बताओ यार कैसे पता चलेगा कि यार अच्छा है, ख़राब है, क्या है। आप बताओगे नहीं तो इम्प्रूवमेंट कैसे होगी, ठीक है। तो बेसिकली ये लास्ट स्क्रीन आपके लिए है। थैंक यू, पहली बात तो मैंने लिखा नहीं, खैर मैं लिख देता हूँ, ठीक है। थैंक यू अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो देखी है तो। और ये चैनल है मेरा टीचरीफाई, इसलिए है टीचर्स के लिए यार, बेसिकली टीचर्स के लिए, तो टीचरीफाई मैंने नाम रख दिया इसका। और चैनल को सब्सक्राइब करना है भाई, अभी कर दो यार, अभी तक नहीं किया, मैं कितनी बार बोलूँ, एक बार लास्ट टाइम और बोल रहा हूँ, जाने का टाइम कर दो। और वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, ठीक है। तो यार मज़ेदार वीडियो था यार, मुझे लगता है। तो भाई पढ़ा पढ़ाई करते रहो, बस बहुत कम दिन बचे हैं पेपर के। और ऐसे ही मैं कोशिश करूँगा कि जो क्लास फोर्थ है, है ना, फोर्थ की और फिफ्थ दोनों की क्लास में ले आऊँ, जिससे कि जो NCERT का पूरा सिलेबस है वो कवर हो जाए, ठीक है। तो यार बड़ी मज़ेदार वीडियो थी, और शेयर करना लोगों को। चलो पढ़ाई करो यार, पढ़ाई करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, सी यू।